Class nine कल हमने अपना Session 7 स्टार्ट कर लिया था, जिसमें हमने पढ़ लिया था कि इंटरनेट क्या होता है और इसके यूजेस क्या-क्या होते हैं। ठीक है, तो इंटरनेट क्या है, यूजेस ऑफ इंटरनेट, वो सब हमने इसमें पढ़ लिया था। आज हम नेक्स्ट पढ़ेंगे कनेक्टिंग टू द इंटरनेट। कहने का मतलब कि अगर हमें अपने कंप्यूटर पे इंटरनेट से कनेक्ट होना है तो हमें क्या प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा और क्या कौन-कौन सी डिवाइसेस हैं जो हमें चाहिए होंगी। ठीक है, तो हमें इंटरनेट से कनेक्ट करने के लिए ऑफ कोर्स सबसे पहले एक डिवाइस चाहिए होगी, जिसमें चाहे आपके पास कंप्यूटर हो, लैपटॉप हो या फिर मोबाइल हो, तो एक आपके पास ये डिवाइस होनी चाहिए। उसके बाद आपके पास कनेक्शन डिवाइस होनी चाहिए जिससे कि आप इंटरनेट का कनेक्शन अपने उस पर्टिकुलर डिवाइस पे लगा सकेंगे। तो कनेक्शन डिवाइस में जैसे कि हमारा मॉडेम होता है, ठीक है, तो हमें दो चीज़ें स्पेशली चाहिए और हमें आईएसपी से फिर वो, आ, रिक्वेस्ट करनी पड़ेगी कि वो हमें इंटरनेट प्रोवाइड करे। ठीक है, तो आईएसपी क्या है? इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, ऐसी टेलीफोन कंपनी जिसके द्वारा हम अपने, अ, डिवाइस पे, चाहे हमारी कोई भी डिवाइस हो, कंप्यूटर हो, लैपटॉप हो या फिर मोबाइल हो, तो ऐसी टेलीफोन कंपनी जिससे हम अपनी डिवाइस के लिए इंटरनेट कनेक्टिविटी लेना चाहते हैं यूजिंग द फ़ोन लाइंस और वायरलेस नेटवर्क। यूजिंग द फ़ोन लाइंस और वायर नेटवर्क के थ्रू अगर हम टेलीफोन कंपनी से इंटरनेट कनेक्टिविटी लेना, अ, जो है, अ, ले सकते हैं। ठीक है, तो अब फ़ोन लाइंस और वायरलेस नेटवर्क, इन दोनों में क्या फ़र्क है? सपोज़ आपके पास लैंडलाइन फ़ोन है और आपका जो कंप्यूटर है आपके घर पे वन, एक वन प्लेस पे प्लेस्ड है, जैसे कि हमारा डेस्कटॉप होता है जहाँ पे जो एक ही जगह पे रख दिया जाता है। एक जगह पे रखने का मतलब कि वो मोबाइल नहीं होता, मीन्स कि हम उसको एक जगह से दूसरी जगह पे बार-बार जो है वो कैरी नहीं कर सकते हैं, जैसे कि लैपटॉप को कैरी कर सकते हैं, जैसे कि मोबाइल को। ठीक है, तो उसके लिए हम हमारे पास जो जनरली जो हम लोग, अ, अ, इंटरनेट की कनेक्टिविटी लेते हैं वो वायर्ड कनेक्टिविटी होती है, वो फ़ोन लाइंस के थ्रू होती है। जैसे हम लोग के, अ, बी एस एन एल का कनेक्शन तकरीबन जो है हमारे एरिया में रहता है बी एस एन एल का, तो वो हमारे टेलीफोन के वायर से होकर के हमारे को कनेक्शन मिलता है। तो अगर हमें वायर्ड कनेक्शन लेना है तो हमारे पास लैंडलाइन जो फ़ोन होते हैं ना, लैंडलाइन फ़ोन होते हैं वो होने ज़रूरी हैं, क्योंकि जो वो वायर्ड के थ्रू हमें जो इंटरनेट प्रोवाइड करेंगे वो उन फ़ोन लाइंस के थ्रू ही हमें आएगा। समझ रहे हो ना बात कि जो वायर्ड कनेक्टिविटी है वो वायर्स के थ्रू आएगी और उसके लिए हमारे पास लैंडलाइन फ़ोन होना ज़रूरी है। उसी लैंडलाइन फ़ोन के थ्रू ही वो हमें इंटरनेट प्रोवाइड करेंगे। ठीक है, तो ये होता है कि वायर्स के थ्रू हम कनेक्शन ले रहे हैं। एक होता है हमारा वायरलेस नेटवर्क, जैसे कि हमारे लैपटॉप पे रहता है, जैसे कि हमारे, अ, मोबाइल्स में रहता है। ठीक है, तो वो वायरलेस नेटवर्क होता है। तो हम दोनों तरह से अपने आईएसपी से इंटरनेट का कनेक्शन ले सकते हैं। ठीक है, अब इसमें देखो डिटेल में आपके पास दिखा दिया हुआ है कि दो दो तरह के हमारे पास कनेक्शंस होते हैं। जो टाइप्स ऑफ कनेक्शंस है वो बेसिकली दो तरह के होते हैं, वायर्ड कनेक्शन और वायरलेस कनेक्शन। वायर्ड कनेक्शन जैसे मैंने आपको बोला कि when our computer is connected to the internet using a wire, अगर हमारा कंप्यूटर वायर्स के थ्रू इंटरनेट से कनेक्टेड है तो हम बोलेंगे कि हमारा इस कंप्यूटर पे वायर्ड कनेक्शन है, ठीक है। इसके लिए हम ईथरनेट केबल्स यूज़ करते हैं। ईथरनेट केबल्स कौन सी होती है? वो केबल्स जो कि इंटरनेट से हमें कनेक्ट करवाती हैं। तो हम इंटर ईथरनेट केबल्स का यूज़ करते हैं to connect to the modem which connects to the ISP using a phone line. अब देखो क्या हुआ, कंप्यूटर से स्टार्ट करते हैं ना कि आईएसपी से, कंप्यूटर से स्टार्ट करते हैं। हमारा कंप्यूटर है, जैसे हमारी लैब में ही कंप्यूटर है, ठीक है, वो लैब में हमने एस्टेब्लिश कर दिए, ठीक है, वो हमने रख दिए जहाँ जहाँ हमें रखने थे। तो बहुत सारे कंप्यूटर्स हमारी लैब में हैं। तो एक कंप्यूटर को सपोज कर लो जिस पे आप बैठते हो उसको सोचो, ठीक है, उस कंप्यूटर में जो वायर लगी हुई है वो इथरनेट केबल होती है, ठीक है। जो इत, उसके आगे जो इथरनेट केबल होता है उसमें आर जे फोर्टी फाइव जो है वो आपका कनेक्टर लगा रहता है, ठीक है। तो इथरनेट केबल आपके कंप्यूटर पे, आपके डेस्कटॉप पे लगा होगा और वो इथरनेट केबल आपके कहाँ लगा होता है, मॉडम में जा कर के, ठीक है। मॉडम में जा कर के आपने देखा ना अंदर जो हमारे पास सर्वर पड़ा होता है, जो पीछे वाली लैब में जो पीछे का एक कमरा है उसमें जो एक सिस्टम पड़ा है वहाँ उसको सोचो, ठीक है। उसमें जो है, क्योंकि वो आगे तो एन कंप्यूटिंग से चला हुआ ना आपके, तो उस सिस्टम में जो ईथरनेट केबल है वो फिर आपके मॉडम में लगी है और मॉडम से फिर जो आपका टेलीफोन लाइंस होती हैं जो जो ना, तो उन टेलीफोन लाइंस के थ्रू आईएसपी के साथ वो कनेक्ट होती हैं। तो अगर आईएसपी की साइड से देखो तो आईएसपी क्या करता है, टेलीफोन लाइंस के थ्रू आपको इंटरनेट का कनेक्शन देता है। फिर वो वहाँ पर स्प्लिटर, दो चीज़ें होती है ना, स्प्लिटर होता है। तो अगर आप साधारण शब्दों में सीखो तो आईएसपी जो है फ़ो, फ़ोन लाइंस के थ्रू आपको इंटरनेट कनेक्शन देता है और फिर वहाँ पे वो मॉडम में वो तार लगी होती है, तो मॉडम क्या कर, कर, कर देता है, मॉडम से जो है आगे आपकी फिर एक इथरनेट केबल जो होती है वो जाती है, वो इथरनेट केबल फिर आपके सीपीयू में लगी होती है, ठीक है। तो दो तरह की तारें होगी ना, एक तो फ़ोन लाइन होगी जो I S I S P ने इंटरनेट का कनेक्शन दिया, वो मॉडम में आया, ठीक है, मॉडम में आया तो उसके बाद मॉडम ने, मॉडम से क्या गया, ईथरनेट केबल गई और ईथरनेट केबल आपके सीपीयू में चली गई। समझ आ गई, ठीक है। तो मॉडम में दो तारें लगी हुई है ना, एक तो आई फ़ोन लाइन की, उसके पास इंटरनेट डाटा प्रोवाइड किया उसने, फिर मॉडम ने फर्दर आपको ईथरनेट केबल के थ्रू आपके सीपीयू तक उस कनेक्शन को, उस इंटरनेट डाटा को पहुंचाया, ठीक है। तो इस तरह से ये चलता है। फिर सेकंड तरह का जो कनेक्शन रहता है हमारा वो होता है वायरलेस कनेक्शन। वायरलेस कनेक्शन का मतलब समझ रहे हो ना कि उसमें कोई वायर नहीं है, फिर भी इंटरनेट का कनेक्शन आ रहा है। तो वो कैसे आ रहा है, वायरलेस टेक्नोलॉजी की मदद से आपके कंप्यूटर पे इंटरनेट का जब कनेक्शन होता है तो उसको वायरलेस कनेक्शन बोलते हैं। अब जैसे लैपटॉप्स और मोबाइल्स में हमारा वायरलेस कनेक्शन रहता है, तो लैपटॉप्स में अगर लैपटॉप की बात करें तो लैपटॉप में जो वायरलेस इंटरनेट कार्ड होता है एक लगा हुआ ना, वाईफाई कार्ड भी बोलते हैं उसको या वायरलेस नेटवर्क कार्ड भी बोला जाता है, तो दो तीन नाम होते हैं इसके। तो आपके यहाँ पर क्या लिखा है, वायरलेस इंटरनेट कार्ड लैपटॉप में लगा होता है, जिसकी वजह से ही वो फिर मॉडम से कनेक्ट कर पाता है विदाउट यूजिंग एनी केबल, ठीक है। तो उसमें आपके पास केबल नहीं होती, वायरलेस इंटरनेट कार्ड होता है जिसके द्वारा वो आपके वायरलेस कनेक्शन को एबल कर पाता है, अपने आप में इंटरनेट कनेक्शन ले पाता है बिना वायर्स के, ठीक है। नेक्स्ट है, यहाँ पर विद लिखा है ना, यहाँ पे विदाउट होगा, without using any cables. Next है आपके पास बैंडविड्थ। तो वायर्ड कनेक्शन में एग्जाम्पल लिख लेना डेस्कटॉप का, और वायरलेस कनेक्शन में एग्जाम्पल लिख लेना लैपटॉप एंड मोबाइल का। तो नेक्स्ट आता है बैंडविड्थ। बैंडविड्थ क्या होता है? It is the amount of data that can be transmitted over a network in a certain amount of time. Suppose अगर हम एक सेकंड की बात करें कि एक सेकंड में हमारे इस नेटवर्क में कितना डाटा ट्रांसमिट किया जा सकता है, उस अमाउंट को बोलते हैं बैंडविड्थ, ठीक है। कि पर सेकंड हमारे नेटवर्क पे कितना डाटा ट्रांसमिट किया जा सकता है वो हमारे उस नेटवर्क की बैंडविड्थ कहलाती है। तो to understand bandwidth let us take the example of a pipe. The amount of water flowing through a pipe depends on its thickness. Similarly the amount of data that your network can receive और send depends on its bandwidth. तो एक एग्जाम्पल से इसको समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक हमारे पास पाइप है, ठीक है। अब कई तरह की पाइप्स होती हैं ना, तो अब हमारी पाइप मीन्स कि देखो एक होती है मोटी पाइप जो कि विड्थ वाइज जो है वो जो उसकी थिकनेस होती है ना वो बहुत ज़्यादा होती है। एक होती है छोटी पाइप, छोटी पाइप का मतलब जिसकी जो वो नैरो होती है, ठीक है, वो नैरो होती है, वो ज़्यादा जो है आपकी बड़ी नहीं होती। तो अब आप बताओ छोटी पाइप से ज़्यादा पानी आएगा कि बड़ी पाइप से? बड़ी पाइप से आएगा ना ज़्यादा पानी, क्योंकि उसकी कैपेसिटी ज़्यादा है। तो बैंडविड्थ वही है कि कितना अमाउंट ऑफ वाटर, अब पाइप का बैंडविड्थ अलग अलग हुआ, जो आपकी पतली वाली पाइप है उससे कम पानी आएगा पर सेकेंड, है ना, या पर मिनट, whatever the time. और उसके बाद जो मोटी वाली पाइप है उससे ज़्यादा टाइम, उससे ज़्यादा पानी आएगा उसी पर सेकेंड या पर मिनट के हिसाब से। तो इसी तरह से हमारा जो अमाउंट ऑफ डाटा जो हमारे नेटवर्क पे हम रिसीव करते हैं या फिर हम भेज सकते हैं वो डिपेंड करता है हमारी बैंडविड्थ पे, ठीक है। अब अगर हमारी नेटवर्क की बैंडविड्थ जो है वो उसकी थिकनेस ज़्यादा है, मीन्स वो बैंडविड्थ हमारी ज़्यादा है, तो हम कह लो कि बहुत ज़्यादा डाटा को एक साथ भेज सकते हैं और बहुत ज़्यादा डाटा हम एक साथ रिसीव कर सकते हैं। तो हम सेंड भी कर सकते हैं और रिसीव भी कर सकते हैं साथ के साथ लार्ज अमाउंट ऑफ डाटा, ठीक है। तो अब हमारा अमाउंट ऑफ डाटा जो हमारे नेटवर्क पे हम रिसीव या फिर भेज सकते हैं वो टोटली हमारी बैंडविड्थ पे डिपेंड करता है, ठीक है।
अब बैंडविड्थ किस तरह से मेजर कर सकते हैं, हम करते हैं बिट्स पर सेकंड की, एक सेकंड में कितना बिट्स डाटा जो है वो ट्रांसफ़र हुआ है। ट्रांसफ़र का मतलब रिसीव एंड सेंड, ठीक है। तो और हम बाइट्स पर सेकंड भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है, बट जो है bytes per second and in case of analogue devices the bandwidth is expressed. अच्छा, और जो एनालॉग डिवाइसेस होती है उसमें बैंडविड्थ नापने का जो प्रोसीजर रहता है वो होता है साइकिल्स पर सेकेंड या फिर हर्ट्स, ठीक है, साइकिल्स पर सेकेंड और हर्ट्स। बट क्योंकि अभी हम कंप्यूटर्स की बात कर रहे हैं, मोबाइल्स एंड लैपटॉप्स की बात कर रहे हैं, तो हमारा क्या होता है, डिजिटल डिवाइसेस हैं ये, और हम बात करेंगे फिर बिट्स पर सेकेंड की, ठीक है। तो हम अगर हमने डाटा ट्रांसफ़र स्पीड देखनी है अपने नेटवर्क पे, तो हमने नेटवर्क को चेक कर सकते हैं कि हमारी कितना जो है वो बैंडविड्थ है, मीन्स कि डाटा ट्रांसफ़र स्पीड पर सेकेंड कितनी कितनी है, कितनी अवेलेबल है, ठीक है। तो अगर वहाँ पर लिखा होगा वन के बी पी एस, तो मीन्स कि थाउजेंड बिट्स पर सेकेंड जो है वो आपके डाटा ट्रांसफ़र है, एक सेकेंड में थाउजेंड बिट्स जो है वो ट्रांसफ़र हो रहा है। अगर वहाँ लिखा होता है वन एम बी पी एस, ठीक है, तो वन एम बी पी एस का मतलब thousand kilo bytes sorry kilo bits per second जो है आपका डाटा वहाँ पर ट्रांसफ़र हो रहा है या होता है या होगा, ठीक है। और अगर आपका वहाँ लिखा होता है वन जी बी पी एस, अगर आपका डाटा ट्रांसफ़र स्पीड आती है वन गीगा बिट्स पर सेकेंड, तो इसका मतलब है थाउजेंड मेगा बिट्स पर सेकेंड के हिसाब से आपका डाटा वहाँ ट्रांसफ़र हो रहा है। तो आ गया समझ बैंडविड्थ क्या होती है और उसको हम किस यूनिट में मेजर करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा इंटरनेट ब्राउज़र। इंटरनेट ब्राउज़र क्या होता है, ये एक ऐसी आ, कह लो कि एक ऐसी ऐप है या फिर कह लो कि एक ऐसा मीडियम है, माध्यम है जिसके द्वारा आप इंटरनेट एक्सेस कर सकते हो। अब देखो, अगर आप लैब में आते थे, आपको टाइपिंग करनी होती थी तो आप कितना कुछ ओपन करते थे, जैसे कि आप रैपिड टाइपिंग ट्यूटर पे जाते थे, है ना। जैसे आपने टाइपिंग की स्पीड अपनी ठीक रखनी है, टाइपिंग की प्रैक्टिस करनी है, तो रैपिड टाइपिंग ट्यूटर पे जाते थे, या फिर उसी के साथ एक टाइपिंग मास्टर भी था हमारे पास, ठीक है। तो एक पर्टिकुलर चीज़ जगह पे जाते हो ना आप, जैसे अगर आपने कुछ पैराग्राफ टाइप करना है तो आप एम एस वर्ड ओपन करते हो, या जैसे आप पेंट करना चाह रहे थे तो पेंट आपने किया ना, पूरा एक महीना पेंटिंग पे आपने लगाया है, ठीक है। तो आप पेंट करते थे वहाँ जा कर के, तो आप कहाँ पर जाते थे, एम एस पेंट में जाते थे ना वहाँ पर, तो एम एस पेंट में आप जाते थे, माइक्रोसॉफ्ट का जो था वो हमारा। तो इस तरह से एक पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन पे आप जाते थे और उसी से उसी के हिसाब का फिर वहाँ पर आप काम करते थे। पेंट करना है तो एम एस पेंट पे जाते थे, टाइपिंग करनी है तो टाइपिंग ट्यूटर पे जाते थे, कोई आपने वर्ड डॉक्यूमेंट बनाना तो आप एम एस वर्ड का यूज़ करते थे या फिर नोटपैड का। तो इसी तरह से अगर आपको इंटरनेट एक्सेस करना है तो आपको कहाँ जाना पड़ेगा, इंटरनेट ब्राउज़र पे जाना पड़ेगा। तो इंटरनेट ब्राउज़र हम कह सकते हैं कि एप्लीकेशन है या फिर एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है हमारे कंप्यूटर पे, लैपटॉप पे, जो कि हमें वेरियस वेबसाइट्स पर विजिट करने में हेल्प करता है। अब ब्राउज़र्स के एग्जांपल्स, कोई भी ब्राउज़र, जैसे आपने टाइपिंग ट्यूटर या फिर रैपिड टाइपिंग ट्यूटर को यूज़ किया था टाइपिंग के लिए, इसी तरह से कई तरह के जो है वो ब्राउज़र्स अवेलेबल होते हैं जो आपने अपने सिस्टम पे इंस्टॉल किया होगा, तो आप उनमें से किसी भी ब्राउज़र का यूज़ करके, या दो भी हो जाते हैं कई बारी, तो आप किसी भी ब्राउज़र का यूज़ करके अपना इंटरनेट एक्सेस कर सकते हो। जैसे कि इंटरनेट एक्सप्लोरर होता है, गूगल क्रोम होता है, मोजिला फायरफॉक्स है, तो कई तरह के ब्राउज़र्स होते हैं जिसकी मदद से आप इंटरनेट एक्सेस कर सकते हो। देखो इनके आइकन्स हमें इस तरह से दिखते हैं। पहला आइकन जो है वो आपका गूगल क्रोम का है, दूसरा मोजिला फायरफॉक्स का है, तीसरा आपका जो ई दिख रहा है आपको वो इंटरनेट एक्सप्लोरर का है। ठीक है, तो इस तरह ये ब्राउज़र्स होते हैं जो कि हमें इंटरनेट एक्सेस में हेल्प करते हैं। अब इन ब्राउज़र्स का यूज़ करके हम क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं। मेनली जो है सर्चिंग फॉर इंफॉर्मेशन। तो अगर वैसे तो मैंने आपको कल बताया ही है कि इंटरनेट का यूज़ हम किन किन चीज़ों के लिए कर सकते हैं, तो हमने बहुत कम चीज़ें पढ़ी थी, बट फिर भी आपको बता दिया था कि किन किस तरह से हम उसका अपने डेली रूटीन में या अपने काम को पूरा करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, जिसमें हमने search information, entertainment, email and chatting, social networking, shopping है, ऑनलाइन ऑनलाइन बुकिंग है, ऑनलाइन लर्निंग है, ऑनलाइन बैंकिंग है, इन सब चीज़ों के लिए हम जर्नली जो है अपना इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं इन कॉमन चीज़ों के लिए। ठीक है, तो अब वही है इंटरनेट एक्स ब्राउज़र, इंटरनेट ब्राउज़र पे जा कर के आपका इंटरनेट एक्सेस हो जाता है, तो आप कुछ भी कर सकते हो वहाँ पर इन सभी चीज़ों में से जो मैंने अभी आपको बताई। ठीक है, तो इसमें एक चीज़ लिखी है सर्चिंग फॉर इंफॉर्मेशन। अगर आपने किसी भी इंफॉर्मेशन पे सर्च करनी है तो कैसे करेंगे, तो एक छोटा सा यहाँ पे बताया है कि जैसे आप पहले ब्राउज़र ओपन करोगे, जो भी ब्राउज़र आपके सिस्टम पे आप उसको ओपन करोगे, डबल क्लिक करके खोलोगे, उसके बाद आप उस टॉपिक को वहाँ पर टाइप करोगे कि आपको किस टॉपिक पे इंफॉर्मेशन चाहिए। ठीक है, तो आप सर्च बॉक्स में उस टॉपिक को लिखोगे और फिर एंटर पे क्लिक कर सकते हो, या जो सर्च वाला आइकन होता है उस पर क्लिक करके आप उस इंफॉर्मेशन को सर्च कर सकते हो। ठीक है, उसके बाद यहाँ लिखा है कि the search results having the required information will be displayed, कि वो जो भी इंफॉर्मेशन होगी उस टॉपिक से रिलेटेड आपको नज़र आ जाएगी। अब इसमें बताया कि उबंटू, उबंटू हमने बताया था ना कि ऑपरेटिंग सिस्टम है आपका, तो जैसे कि हमारा कौन सा होता है, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ होता है। फिर उबंटू में click Firefox icon as shown in figure to open Firefox Mozilla browser and search for information. तो उबंटू में भी एक बताया कि अगर आपके पास माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ नहीं है, उबंटू है, तो वहाँ पर भी अगर फायरफॉक्स है तो फायरफॉक्स आइकन पे आप क्लिक करके जो भी आपको सर्च करना है वहाँ टाइप कर देंगे। सर्च बॉक्स आता है एक, सर्च बॉक्स पे आप टाइप कर देंगे, जैसे यहाँ पर है ना सर्च बार पे आ रहा है आपका सर्च बॉक्स, तो आप इंडिपेंडेंस डे 2018 के बारे में कुछ सर्च करना चाहते हो वो आपने लिखा और आप एंटर भी क्लिक कर सकते हो, या फिर आपके पास यहाँ सर्च का एक आइकन दिख रहा है ना, जूम वाला जैसे दिखता है, तो उस पर भी आप क्लिक कर सकते हो, ठीक है। तो this is all about your seven session. अब इसमें आपने जो क्वेश्चन थे कल जो एक्सरसाइज में दिए वो तो आपने कर लिए हैं, ठीक है, बट इसमें हम लोग जो और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस करेंगे वो आप नोट कर लीजिए कि क्या क्या करोगे। सबसे पहला क्वेश्चन आप आज के लिए जो करोगे वो ये करोगे, write the procedure to connect to the internet, write the procedure to connect to the internet. तो आप उसमें यहाँ से पूरा आंसर लिख लेंगे जो मैं अभी आपको हाईलाइट करके बता देती हूँ। Write the procedure to connect to the internet, वो आप यहाँ से लिखोगे, फिर आप लिखोगे to connect to the internet we need या you need, we लिख देना, ठीक है। उसके बाद आप ये वाला फर्स्ट पॉइंट, सेकंड पॉइंट और ये तीसरा जो आईएसपी वाला है वो आप यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। तो ये आंसर ख़त्म। उसके बाद आप सेकंड क्वेश्चन लिखोगे, what are the types of connections of internet, what are the types of internet connections, what are the types of internet connection. इसमें भी आप लिखोगे there are two types of internet connection, number one wired connection, number two wireless connection. तो ये सारा सारा आप जो है इसके बारे में जितना भी लिखा है यहाँ पे वो आप सारा लिख देंगे, ठीक है। और आपने इन दोनों की फ़ोटोज़ भी बनानी है, जैसे कि यहाँ पर डेस्कटॉप का दिया हुआ ना वायर्ड कनेक्शन, ये भी आपने यहाँ पिक बनानी है वायर्ड कनेक्शन के साथ, और वायरलेस कनेक्शन के साथ आपने ये लैपटॉप का बताना है कि मॉडम जो है वो वायरलेस कनेक्शन के थ्रू लैपटॉप से कनेक्ट है। बस ये वाला क्वेश्चन ख़त्म। तीसरा क्वेश्चन आपने जो करना है वो ये करना है, what do you understand by bandwidth, ठीक है, what do you understand by bandwidth. तो वो आपने यहाँ से लिखना है आंसर इसका, bandwidth is the amount of data that can be transmitted over a network in certain amount of time, ठीक है, इतना सा आपने लिख देना। उसके बाद आपने यहाँ लिखना, in case of digital devices the bandwidth is usually usually expressed in bits per second और बाइट्स पर सेकेंड, ठीक है। फिर आपने यहाँ से उसके बाद इतना छोड़ देना। फिर नेक्स्ट आपने लिखना है data transfer speed over the network including the internet is calculated in terms of bits per second. और जितना भी ये लिखा है ना वन के बी Kilo bits per second, one mega bits per second और वन गीगा बिट्स पर सेकेंड, वो आपने यहाँ से कर लेना। तो बस आपका ये वाला क्वेश्चन भी ख़त्म, तीसरा और चौथा क्वेश्चन आपने ए लास्ट एक और करना है, what is internet browser, what is internet browser. तो आप लिख देंगे यहाँ से, to see the information on various websites we need an internet browser. An internet browser, इसको आप हाईलाइट भी कर सकते हो, an internet browser is an application और software program on our computer और laptop which helps us visit the various websites. For example Google Chrome, Mozilla Firefox और फायरफॉक्स एंड इंटरनेट एक्सप्लोरर। ठीक है, बस इतना सही आपने इसका आंसर लिखना है। तो this is all about your session seven. Homework करके जल्दी से व्हाट्सएप पे शेयर करो। ओके।